दोस्तों, मैं आपका दोस्त अभय कुमार एक बार फिर हाजिर हूँ अपने एक नए टॉपिक के साथ। जिन्होंने भी मेरा पुराना वीडियो देखा था उसमें बहुत अच्छा आपका रिस्पॉन्स रहा, कमेंट भी आया कि सर इस टॉपिक पे बनाइए। इस बार जो टॉपिक है वो मुझे पर्सनली फ़ोन करके आया कि सर आपने इंटरव्यू में इंग्लिश के लिए कितना इंपॉर्टेंस है आपने बताया, लेकिन थोड़ा सा ये बताइए कि इंग्लिश सीखा कैसे जाए। उससे पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूं कि जिन्होंने भी अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड कमेंट करें ताकि मैं आपके साथ और भी वीडियो बना के लेके आऊँ। और जिसको भी सेफ्टी का कोई कोर्स करना है तो मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना नंबर डाल दिया हूँ, प्लीज़ आप मुझे कॉल करें ताकि मैं आपको गाइड कर सकूँ। चलिए समय ना गंवाते हुए मैं अपने टॉपिक पे आता हूँ, How to Learn English. हमेशा लोगों के मन में ये रहता है कि सर इंग्लिश सीखा कैसे जाए, इंग्लिश सीखा कैसे जाए। लोग सोचते हैं, सोचते बहुत हैं, लेकिन करते कुछ नहीं। इंग्लिश सीखना सबसे आसान है। अगर आप हिंदी सीख गए हैं और हिंदी और इंग्लिश का कंपेयर करेंगे, हिंदी और इंग्लिश का कंपेयर करेंगे तो आप पाएंगे कि इंग्लिश बहुत ही इजी है कंपेयर टू इंग्लिश। इंग्लिश का कंपैरिजन में आपका हिंदी बहुत ही कठिन लगता है, लेकिन अगर आप हिंदी यूज कर रहे हैं तो आपको इंग्लिश सीखना बहुत ही आसान हो जाएगा। लेकिन उसके लिए हम केवल बातों करने से, बातें करने से नहीं होगा, हमको क्या है, प्रैक्टिस करना पड़ेगा। इंग्लिश में कोटेशन है, प्रैक्टिस में मेक मेक परफेक्ट, ठीक है। तो इंग्लिश को आप सीखने के लिए कुछ परफेक्शन की ज़रूरत होती है जो आपको हमेशा करना है। उसके लिए आपको डेडिकेशन चाहिए, डेडिकेशन चाहिए कि हमको इंग्लिश सीखना ही है। तो कुछ कॉमन से चीज़ें हैं जिनको आप प्रैक्टिस में इंप्लीमेंट करके आप अगर कर रहे हैं तो इंग्लिश सीखना आपके लिए बहुत ही इजी हो जाएगा। सबसे पहले तो जो कुछ भी आप लिख रहे हैं, कुछ भी लिख रहे हैं, कोई भी चीज़ राइट कर रहे हैं, आप लिख रहे हैं, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिए इंग्लिश में लिखने के लिए। हर एक चीज़, ईच एंड एवरीथिंग आप इंग्लिश में लिखने के लिए कोशिश कीजिए। आप डे बाय डे, ऐसा नहीं है कि पहले दिन ही आपको वो समझ में आ जाएगा, नहीं, लेकिन एटलीस्ट कम से कम कुछ तो आप स्टार्ट करो। केवल सोचने से नहीं होगा, मैं सोच रहा हूं, मैं बेड पे सोया हूं, सोच रहा हूं, उससे कुछ नहीं होगा। तो एटलीस्ट आप पर डे आपका जो डे टू डे लाइफ में आप कर रहे हो, डेली रूटीन में कर रहे हो, आप डेली जो एक्टिविटी है उसके लिए जो आप पर कर रहे हो उसको पर डे दो पेजों में आप लिखें, अपने ही लैंग्वेज में लिखें, नो प्रॉब्लम। आप किसी से कोई चीटिंग ना करें, आप अपने मन से जो भी आपको आता है, जो भी टूटा फूटा आता है, आप उसको दो page at least per day ठीक है, इवनिंग में आपको लिखना है पर डे। आप पर डे अगर लिखते हो तो आपको क्या रहेगा, उसको हैबिचुअल हो जाएगा। तो एक स्टडी में पाया गया है कि कोई भी चीज आप 21 दिन तक करते हो, 21 दिन तक कोई चीज आप करते हो तो आपके हैबिट में आ जाता है। कोई भी चीज अगर 21 दिन तक कंटिन्यूअस आप कर रहे हो तो आपको हैबिट में आ जाएगा, उसके बाद आपको किसी चीज की जरूरत, किसी रिमाइंडर की जरूरत नहीं होगी। तो आपको करना क्या है कि पर डे आपको इंग्लिश लिखना है जो आप डे टू डे लाइफ में यूज करते हो। इसके साथ आप एक प्रैक्टिस बनाइए कि हमें per day, per day at least five words, five words per day new हमको सीखना है। Per day new five words हमको सीखना है। एक प्रैक्टिस बनाइए कि पर डे हमको फाइव वर्ड्स अपने जो शब्दकोश हैं, अपना जो डिक्शनरी है, माइंड का डिक्शनरी है, उसमें हमको जोड़ना है। क्योंकि जब तक आपको शब्दों का ज्ञान नहीं होगा आप उसको जोड़ नहीं पाओगे। तो हमको क्या करना है, ये प्रैक्टिस बनाना है, जो भी चाहे छोटा हो या बड़ा हो, डजेंट मैटर। आपको क्या है कि एवरी डे हमको पाँच वर्ड इंग्लिश का आपको याद करना है। अब याद कैसे होगा, उससे अपने जो वर्डिंग लिखते हैं ना, एवरी डे टू पेज जो लिखते हैं, टू पेज जो लिखते हैं, उसमें क्या है, उसको उससे रिलेट कीजिए, जो उस वर्ड है उससे रिलेट कीजिए। जब उस जो दो पेज लिख रहे हैं ये फाइव वर्ड्स को उससे रिलेट करेंगे तो आपको मेमोराइज करने में आसानी होगी। जब ये दो, दो पेज है, दो पेज, तीन पेज, ऐसे आप अपना प्रैक्टिस को बढ़ाएँगे और जितने आपके वर्ड्स याद कर रहे हैं, तो याद करने का तरीका क्या है, उसको आप वाक्यों में कन्वर्ट करें, वाक्यों में उसको इंक्लूड करें। ठीक है, जैसे गो, कोई भी एक वर्डिंग लीजिए तो उसको क्या है, आप अपने वाक्य में उसको इंक्लूड कीजिए। इंक्लूड करेंगे तो क्या होगा, आपको मेमोराइज करने में आसानी होगी। ये हो गया दूसरा स्टेप, एवरीडे फाइव वर्ड्स। आप ऐसा नहीं है कि इसको याद कीजिए तो फिर आप कभी-कभी रिपीट भी करते रहिए उसको। ओके, इसके बाद आता है आपका कन्वर्सेशन। ठीक है, जब आप इंग्लिश लिखना और बोलना चाहते हो तो सबसे पहले अपने मन के अंदर से, मन के अंदर से ये डर निकालना जरूरी है। ठीक है, मन के अंदर से डर निकालना जरूरी है कि जो मैं बोल रहा हूं वो गलत बोल रहा हूं। पहले ग्रामेटिकल आपको सोचना ही नहीं है, ग्रामेटिकल पहले आपको सोचना ही है नहीं। जो आता है टूटी फूटी एक ग्रुप बनाइए, अपने जैसे लोगों का ग्रुप बनाइए और उनके साथ डिस्कस कीजिए।
ठीक है, आप ये मत सोचो कि बहुत ज़्यादा विद्वान के साथ जाके डिस्कस करें, नहीं, आप अपने जैसे लोगों का ही एक ग्रुप बना सकते हैं और उसके साथ डिस्कशन कीजिए इंग्लिश में ही। कुछ शर्त रख लीजिए कि कोई भी आदमी हिंदी में बात नहीं करेगा, जो आएगा वो इंग्लिश में ही बोलेगा। At least thirty minute one hour आप ऐसे कन्वर्सेशन स्टार्ट करेंगे तो आपको ईजिली होगा। कोई भी इंटरेस्टेड टॉपिक ले लीजिए, कोई भी इंटरेस्टेड टॉपिक। सबसे ज़्यादा लोग इंटरेस्ट किस में रहता है? क्रिकेट में। सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट किस में रहता है? पॉलिटिक्स में। सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट किस में रहता है? बॉलीवुड में। आप अपने इच्छा अनुसार कोई भी टॉपिक पे लेके आप डिस्कस स्टार्ट कीजिए। कम से कम स्टार्ट करने से क्या होगा, आपके अंदर का जो डर है वो निकलेगा, अंदर का जो डर है वो निकलेगा। उससे क्या होगा, आपको आसानी होगी अपने कन्वर्सेशन को सही करने में। तीस और चौथा जो है, चौथा फोर्थ स्टेप है, फोर्थ स्टेप जो है वो आपको क्या है, जो न्यूज़पेपर है, न्यूज है, आपके मोबाइल में स्मार्ट स्मार्टफोन है, सब लोग क्या कर रहे हैं आजकल, फेसबुक व्हाट्सअप, फेसबुक व्हाट्सअप या ये। आप सिंपल सा चीज लीजिए, कोई भी न्यूज उठाइए जो आपको, ऐसा कोई नहीं कि न्यूज आपको कुछ हुए, आप केवल सिंपल सा रीडिंग लगाना चालू करें जो आपके इंटरेस्ट का चीज है। आपको अगर क्रिकेट पसंद करना है, क्रिकेट आपको पसंद है तो उसको क्रिकेट का आप खोल के पढ़िए, एटलीस्ट पाँच पेज दस पेज डेली पढ़ेंगे तो आपको एक जो प्रोनाउंसिएशन कैसे होना चाहिए, कैसे उसको वाक्य जोड़े जाते हैं, वो आपके वोकैबुलरी में भी जुड़ेगा। तो आप ये चार स्टेप अगर फॉलो करते हैं, डेफिनेटली आफ्टर सम डेज, कुछ दिनों के बाद, कुछ दिनों के बाद आपको लगेगा कि हाँ, आपको अंदर से ही पता चलेगा कि मैं अपना इंग्लिश थोड़ा सा इम्प्रूव कर रहा हूँ। और दो महीना, तीन महीना, चार महीना, पाँच महीना बाद एक सर्टेन स्टेज पे आप पहुंचेंगे, उसके बाद आपको लगेगा कि हाँ, अब मुझे ग्रामर के तरफ भी थोड़ा ध्यान देना चाहिए। उसके बाद आप ग्रामर के तरफ ध्यान दे सकते हैं। टिल नाउ आप इनिशियल स्टेज में इन सारे स्टेपों को फॉलो करके आप इंग्लिश लर्निंग के तरफ आगे बढ़ सकते हैं। आशा करता हूं कि मेरे द्वारा जो जानकारी दी गई है आपको पसंद आया हो। अगर मेरे द्वारा जानकारी दी गई है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड कमेंट करें। Thank you very much.